इस पर रोक लगाने का क्या मामला होता है? ये तो वही लोग हैं जो लोग दूसरे का हक मारे हुए हैं, उन्हीं को इससे डर लग रहा है। जब यहाँ Reservation की पॉलिसी है, संविधान में इसका प्रावधान है, तो उससे उन लोगों को वंचित रखने की, इसके माने शोषितों, पीड़ितों, वंचितों, दलितों को वंचित रखने का प्रयास हो रहा है। चूंकि तिरसठ फीसद आबादी हो गई है ओबीसी की, इसलिए AIMIM का मुतालबा यह है कि तैंतीस फीसद से बढ़ाकर पचास प्रतिशत का Reservation किया जाए ओबीसी के लिए और उसमें माइनॉरिटी का कोटा अलग से तय किया जाए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Activist और मैं हूं आपके साथ अमन। Bihar में Caste Census का रिपोर्ट है वो प्रकाशित कर दिया गया है। हमारे साथ AIMIM के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल ईमान है। सर, कैसे देख रहे हैं आप?
मैं देख रहा हूं एक साइंटिफिक सर्वे के तौर पर, एक साइंटिफिक सर्वे सामने में आई है और इसके मुताबिक चूंकि तिरसठ फीसद आबादी हो गई है ओबीसी की, इसलिए AIMIM का मुतालबा यह है कि तैंतीस फीसद से बढ़ाकर पचास प्रतिशत का Reservation किया जाए ओबीसी के लिए और उसमें माइनॉरिटी का कोटा अलग से तय किया जाए। जिस तरह से साउथ के स्टेट केरल, कर्नाटका और तमिलनाडु में हुआ है, ये रंगनाथ मिश्रा कमीशन की सिफारिश भी है। Bihar सरकार ने ये काम अगर किया है, अगर ईमानदार है तो फौरी तौर पर इसका Reservation का दायरा बढ़ाए और सबका Reservation का हिस्सा अलग अलग तय करे।
सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सुनवाई की और इसका बोले कि अब हम कुछ नहीं कर सकते हैं।
यकीनन रोक लगाने से इनकार किया है। इस पर रोक लगाने का क्या मामला होता है? ये तो वही लोग हैं जो लोग दूसरे का हक मारे हुए हैं, वही लोग रहते हैं, है ना। वो कहावत है कि चमगादड़ को रोशनी से डर लगता है, रात को फिरने वाले लोगों को रोशनी से डर लगता है। तो ये लोग जो लोग हकमारी किए हुए हैं दूसरों की, उन्हीं को इससे डर लग रहा है। इसमें एक सर्वे आया गया है, सर्वे में कोई त्रुटि तो इसकी बात कीजिए। जब यहाँ Reservation की पॉलिसी है, संविधान में इसका प्रावधान है, तो उससे उन लोगों को वंचित रखने की, इसके माने शोषितों, पीड़ितों, वंचितों, दलितों को वंचित रखने का प्रयास हो रहा है।
ने कहा कि ओबीसी को आरक्षण मिलना चाहिए, बढ़ाना चाहिए।
नहीं, ओबीसी को तो आरक्षण है, लेकिन चूंकि इनकी आबादी तिरसठ फीसद हो गई है, इसलिए ओबीसी के Reservation का जो वो है वो पचास प्रतिशत कर दिया जाए और उस पचास प्रतिशत के दरमियान में माइनॉरिटी की का जो आबादी है ओबीसी की, उसका कोटा अलग से तय कर दिया जाए। चूंकि माइनॉरिटी के लोगों जो ओबीसी हैं उनको सही हिस्सा नहीं दिया जाता है, जिस वजह से उनका उत्थान नहीं हो पा रहा है।
अच्छा, जो लोग विरोध कर रहे हैं, कह रहे हैं कि पाँच सौ सौ करोड़ रुपया खर्च हुई, तो मतलब इससे क्या फायदा होगा? तो गरीबों में बांट देना
वो विरोध बड़ा विरोध है, वो विरोध बड़ा विरोध है। कुछ त्रुटि है तो संशोधन की बात करना चाहिए। इसका विरोध करना, इसके माने दलितों और पिछड़ों के अधिकार के को का विरोध करना है।
चाहिए, इससे क्या फायदा होगा? जाति आधारित गणना, जात तो गिना गया, तो इससे लोगों को क्या फायदा?
भाई उनका आर्थिक, सामाजिक और शैक्षणिक आंकड़े भी सामने आए हैं। हम लोगों का सरकार से मुतालबा है कि उसका विश्लेषण करे और जो समुदाय इस मामले में पीछे रह गए हैं उनको ऊपर उठाने के लिए कल्याणकारी प्रोग्राम फौरी तौर पर लागू करे।
आपने जिक्र किया है कि एक जाति को हिंदू में मिला लिया गया है, तो ये कैसे हुआ?
हाँ। मुस्लिम कलाल बिरादरी जो इराकी बिरादरी है, वो इराकी बिरादरी मुस्लिम की उपजाति है और उसको हिंदू जाति में शामिल कर दिया गया है। और अगर उसको वहाँ से निकाल कर मुस्लिम जनसंख्या में जोड़ दिया जाए तो बिलाशुबा Bihar में मुस्लिम आबादी उन्नीस प्रतिशत की होगी।
लालू यादव ने भी कहा है कि जनसंख्या के अनुसार सभी को आरक्षण मिलना चाहिए, बढ़ना चाहिए, तो क्या लगता है ये काम करेगी Bihar?
ये लालू जी का कथन ही नहीं है, बल्कि ये लोकतंत्र का मूल मंत्र यही है कि जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
पूरे भारत में जाति आधारित गणना होना चाहिए।
बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। अरे कौन आदमी नहीं है, सबका होना चाहिए। हर आदमी को कुछ ना कुछ बीमारी लगी हुई है, इसलिए उसका अगर पैथोलॉजिकल रिपोर्ट लाया जा रहा है तो उसमें दिक्कत क्या है?
अल्पसंख्यक समाज की बात करें तो लगभग 18 परसेंट आबादी है Bihar में, तो क्या चाहते हैं सरकार की तरफ से, क्या मांग करना चाहते हैं?
सबसे दयनीय हालत है। रंगनाथ मिश्रा कमीशन, सच्चर रिपोर्ट, आदरी, गोपाल सिंह पैनल, सब लोगों का यही कहना है कि आज़ादी के बाद अगर किसी समुदाय का सबसे ज़्यादा पिछड़ापन है तो मुस्लिम समुदाय है। इसलिए मुस्लिम समुदाय को मेन स्ट्रीम में लाने के लिए उनका स्पेशल ध्यान देने की ज़रूरत है और उसका प्रावधान संविधान में यह रखा है कि आरक्षण देकर उसके अधिकार को सुनिश्चित किया जाए।
तो हमारी बातचीत में आपकी क्या प्रतिक्रिया है वो नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पर वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देखना चैनल सब्सक्राइब।